Twitter is changing its name and logo. Ladies and gentlemen and the students of business, market से business world से बहुत बड़ी न्यूज निकल कर आती है Twitter के एंड पे, Elon Musk के एंड पे, कि Twitter अपना अब इतने सालों के बाद फाइनली अपना नेम बदलने वाला है। प्लस जो उसका जो ब्लू बर्ड का जो सिंबल है, जो लोगो है, जिसे कहा जाता है कि वो Twitter का बिगेस्ट एसेट है, उस लोगो को भी, जो ब्लू बर्ड का लोगो है, उस लोगो को बदलने वाला है। और कुल मिलाकर ये सारी कंट्रोवर्सी निकल कर आ रही है एलोन मस्क के एंड पे। हम सबको ये बात पता है कि Twitter को बहुत रिसेंटली एलोन मस्क ने एक्वायर किया था। एलोन मस्क ने Twitter में एक मेजॉरिटी स्टेक खरीदा था और Twitter को टेक ओवर कर लिया था। उसके बाद से Twitter में काफी सारे अलग अलग टाइप के चेंजेस करे गए, काफी सारी वीडियोस मैंने इसके रिगार्डिंग बनाई थी, काफी सारे चेंजेस कवर अप करे थे। फॉर एग्जांपल, जो ब्लू टिक का वेरिफिकेशन वाला पार्ट था, उसका पूरा business मॉडल चेंज कर दिया गया, उसको मोनेटाइज कर दिया गया। अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाई थी कि Twitter प्लान कर रहा है कि वो अपने प्लेटफॉर्म पर जॉब लिस्टिंग्स भी लाने वाला है। का मतलब ये कि Twitter पर जो कंपनी के अकाउंट्स होंगे, कंपनी के जो पेजेस होंगे, वो कंपनीज अपने पेजेस पर अपनी जॉब्स को पोस्ट कर पाएंगी। अब यहां पर Twitter के एंड से एक और बहुत बड़ी न्यूज निकल कर आती है। गाइस, बात ऐसी है कि Twitter को जब एलोन मस्क ने एक्वायर किया था ना, उसके बाद Twitter का जो business नेम है, business नेम का मतलब क्या कि जो कंपनी का नाम है वो Twitter इनकॉर्पोरेशन से चेंज करके कर दिया गया था एक्स कॉर्पोरेशन। का मतलब यह कि Twitter का जो ब्रांड नेम है वो तो Twitter है, बट Twitter जिस कंपनी के अंडर आता है वो Twitter जो Twitter इनकॉर्पोरेशन के नाम से था, वो नाम जो Twitter इनकॉर्पोरेशन के नाम से था, वो नाम एलोन मस्क के बाद कर दिया गया था एक्स कॉर्पोरेशन। मार्केट में ऐसी न्यूज आई थी कि इस नाम के पीछे भी एक बहुत बड़ा प्लान आउट है एलोन मस्क का। वो प्लान आउट यह है कि एक्स कॉर्पोरेशन को, इस पूरे के पूरे business को एलोन मस्क चाहते हैं in terms of a super app बनाना। का मतलब ये कि Twitter जिस कंपनी के अंडर चल रहा है एक्स कॉर्पोरेशन, वो एक्स कॉर्पोरेशन मार्केट के, दुनिया के हर business सेगमेंट में रहे, एक ऐप के थ्रू आप हर चीज कर पाए, जॉब्स देख पाए, कैब्स बुक कर पाए, पेमेंट्स कर पाए, वगैरह वगैरह। बेसिकली कुछ ऐसा मॉडल जैसे कि पेटीएम का है, जैसे कि बेसिकली चाइना का WeChat का मॉडल है, जिसको हम सुपर ऐप्स कहते हैं। तो एक्स कॉर्पोरेशन का ओवरऑल विजन यह है कि हम अपने आप को एक तरीके से एक सुपर ऐप के फॉर्म में डेवलप कर पाए, और अब यहां पर ऐसा ही कुछ देखने को मिलने वाला है। Twitter का नाम जो कि इस टाइम पर Twitter है, the brand name, अब चेंज होने वाला है और वो चेंज होकर कुछ ऐसा ही रखा जाएगा जिसमें एक्स कॉर्पोरेशन का एक डिनोशन रहेगा, एक्स कॉर्पोरेशन का एक इंडिकेशन रहेगा। प्लस यहां पर एलोन मस्क ने एक और बहुत बड़ी अनाउंसमेंट दी। एलोन मस्क ने पब्लिकली कहा कि प्लीज हमें एक लोगो बना के दो बढ़िया सा, जिसमें बर्ड ना हो, but which should be based on the symbol X, ताकि वो सिंबल जो है वो एक्स कॉर्पोरेशन जो कि धंधे का नाम है, इस ओवरऑल विजन का नाम है, इस ओवरऑल प्लान आउट का नाम है, वो धंधे के विजन को सिंबलाइज कर सके। The point is, Twitter का नाम और Twitter का सिंबल अब चेंज होने वाला है। कुल मिलाकर जो सिंबल रहेगा, जो नाम रहेगा, वो एक्स कॉर्पोरेशन जो business नेम है उससे काफी ज्यादा रिलेटेड रहने वाला है। और नाम और सिंबल बेसिकली Twitter के जो business का जो लॉन्ग टर्म विजन है to create a super app जिसमें आप सब कुछ कर सको एक ही ऐप में, उस विजन को अब फाइनली पूरा करेगा। However the contradiction part is, the bad part is, Elon Musk ने तो ये अनाउंसमेंट दे दी, बट Twitter के management ने ऑन the other hand ये कहा कि हमारा जो लोगो है और जो हमारा जो ब्लू बर्ड का ये पूरा का पूरा थीम बना हुआ है, जो हमारा नाम है ना, ये कंपनी का आज तक का सबसे बड़ा एसेट है और इस नाम को चेंज करना, सिंबल को चेंज करना एक्चुअली में it is going to be a bad part. But Elon Musk का आपको सबको पता ही है क्या दिमाग चलता है क्या नहीं चलता, किसी को नहीं पता। उन्होंने बोल दिया है कि कंपनी का नाम और कंपनी का लोगो बदलने वाला है। बहुत जल्दी हमें देखने को मिलेगा कि फाइनली Twitter का नाम और Twitter का लोगो बदल गया और अब नए लोगो पर Twitter, नए नाम पर Twitter शिफ्ट हो चुका है। What is your analysis on this entire intake? क्या आपके हिसाब से Twitter का नाम और Twitter का लोगो चेंज होना चाहिए या फिर जो एग्जिस्टिंग ब्रांड वैल्यू है वही चलती रहनी चाहिए? उस ब्रांड वैल्यू को हार्म करने से एक्चुअली बहुत लॉस होने वाला है। Do comment your analysis, your intake on this entire thing and let me know. Thank you.